लिए कितना बड़ा झटका है जब नीतीश कुमार BJP के साथ चले गए, क्योंकि मैंने ऐसा सुना था कि आप लोग काफ़ी कुछ अरमान राजनीतिक रूप से पाले हुए थे कि नीतीश कुमार यूपी में आएंगे, चुनाव लड़ेंगे और आप लोगों की भी सहायता करेंगे।
ये हमारे लिए झटका नहीं है, पूरी राजनीतिक कम्युनिटी जो है, पूरा पॉलिटिकल समुदाय के लिए झटका है।
हम्म, एग्रीड, ठीक कह रहे हैं,
जो नीतीश कुमार जी ने किया है, इससे हर दल का नेता शर्मसार है और उसकी एक ऐसी इमेज बन रही है कि वो अपने बच्चों के बीच में खड़ा होता है तो शक की निगाह से देखते हैं कि पता नहीं कब पलट जाएगा, क्या कर देगा हमारा बाप।
एब्सोल्युटली राइट।
हमने कभी नीतीश कुमार जी को UTTAR PRADESH में आमंत्रित किया, उनके ही लोग, जनता दल यू के ही लोग ये चलाते थे कि आज समीक्षा की गई यहाँ की वहाँ की, वो उनकी समस्या है। Samajwadi Party के किसी प्रवक्ता ने, किसी पार्टी प्लेटफॉर्म से किसी भी जिम्मेदार व्यक्ति ने कोई उनके लिए ना ऑफर दिया पार्टी को, उनकी को, ना किसी ने कोई कुछ किया। अब सवाल ये है, कई बातें, क्योंकि हम डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में हैं नहीं वहाँ बिहार में, लेकिन फिर भी कुछ बातें कही जा रही हैं तो मैं समझता हूँ पैनल पे हूँ तो मुझे कुछ बात स्पष्ट कर देनी चाहिए।
जी
पहली बात तो ये कहना कि हम लगातार बने हुए हैं, जनता आशीर्वाद दे रही है। जेडीयू का वोट था सैंतीस से चालीस परसेंट तक एवरेज वोट रहा है दो हज़ार पाँच से लेके आखिरी चुनाव तक, और पिछले चुनाव में वोट आया जेडीयू को पंद्रह point three nine, one five, fifteen point three nine,
okay, पंद्रह दशमलव तीन नौ।
तीन नौ। कहाँ सैंतीस और चालीस और कहाँ पंद्रह, फिफ्टीन पॉइंट थ्री नाइन।
हम्म
इनकी सीटें एक सौ पंद्रह तक रही हैं विधानसभा में, और पिछली भी आई forty three, all time low, life time low सीटें हैं ये जेडीयू की।
हम्म
उसके बाद भी हम बने हुए हैं, जनमत है और जनता का आशीर्वाद है, और तो आपकी, आप सिस्टम में बने हुए हैं। और देखिए, सिस्टम में बनाई सफलता का परिणाम है, सफलता की गारंटी है। तो तहसील और थाने के दलाल तो पचासियों साल से बने हुए हैं, उन्हें तो कोई हटा ही नहीं पाता, बताते हैं लोग।
सर, ये बात आपको तब क्यों नहीं याद आई जब वो आरएलडी
नहीं नहीं
Samajwadi Party की सरकार थी।
नहीं, प्लीज सर, पहले राउंड में नो इंटरप्शन।
नहीं नहीं, मैं आप, मैं आपको जवाब दूंगा।
अब मैं, आप, मेरा सवाल है आपसे, ये बात आपको तब क्यों नहीं समझ में आई जब आप उनका Samajwadi Party के मुख्यालय पर वेलकम कर रहे थे?
हाँ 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 नहीं, मैं, मैं इस पे, मैं इस पे भी आऊँगा, मैं इस पे भी आऊँगा।
ये बात आज क्यों याद आ रही है?
मैंने सिर्फ ये कहा कि इस तर्क को मैं स्वीकार नहीं करता कि हम सरकार में हैं इसलिए हमारा सब सही है। नीतीश कुमार जी कल भी, मैं आज कह रहा हूं हिम्मत करके, नीतीश कुमार कल आए थे Samajwadi Party के दफ्तर में हमको मनाने कि आप गठबंधन में रहिए, हम जल्दबाजी में नहीं थे। कल भी नीतीश कुमार आएंगे कि भाजपा को हराने के लिए आप हमारे साथ आइए, तो हम उनका स्वागत करेंगे, क्योंकि हमारा मूल मुद्दा भारतीय जनता पार्टी को हराना है।
हम्म
नीतीश कुमार को बताना है कि तुम कभी जताते हो कभी हराते हो। हमारा मूल मुद्दा आरजेडी को हराना नहीं है, Congress को हराना नहीं है, बसपा को हराना नहीं है।
आरजेडी की पॉलिटिक्स क्लियर है कि हम भाजपा के खिलाफ हैं, Samajwadi Party की पॉलिटिक्स क्लियर है, हम भाजपा के खिलाफ हैं। तो हमारे को जब भी कोई आएगा, कोई अलायंस बनेगा, कोई गठबंधन बनेगा जिससे भारतीय जनता पार्टी को हारने का समीकरण बनेगा, तो हम हराने हराएंगे। मैं बात जो मैं, मैं एक मिनट, एक मिनट, नहीं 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 नहीं, हमारा स्टैंड कहाँ है?
तो कल को अगर अप्रोच करते हैं तो आप पलट, आप भी अपनी स्टैंड को बदल लेंगे।
एक जगह है। अगर आप हमारे स्टैंड पे आना चाहते हैं, कोई भी व्यक्ति जो भारतीय जनता पार्टी को हराना चाहता है, क्योंकि हमारी वैचारिक लड़ाई है, व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है, हम तो अपने विचार पे कायम हैं। नीतीश कुमार जी या कोई भी एक्स वाई जेड अगर ऐसी परिस्थिति पैदा करता है जिससे कि इस देश के संविधान से मजाक करने वाली पार्टी खत्म हारती है, तो हमको स्वागत करना चाहिए उसका। मैं कुछ और बात बता रहा था, आपने थोड़ा बीच में सवाल पूछ के आप ड्रिल कर देते हैं।
हम्म।
तो प्रश्न ये है, नहीं नहीं, मुद्दा दूसरा चला जाता।
<laughs> सवाल पूछना डिरे। अच्छा ठीक है, बोलिए।
मूल बात यह है कि नीतीश कुमार जी जो आज कह रहे हैं कि आरजेडी में ये हो खराबी वो खराबी, उन्होंने ही तेजस्वी को अपना 2025 के लिए उत्तराधिकारी घोषित किया।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
चिल्ला चिल्ला के कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए अपने लिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए अपने लिए। हमारे दफ्तर में आके कहा हमारी तो शिकायत इतनी है, आप जा रहे थे तो एक बार हमें तो बताते, हम ना Congress हैं ना हम आरजेडी हैं, भाजपा के साथ तो हम जा ही नहीं सकते थे।
आपको धोखा दिया नीतीश कुमार ने?
नहीं, उन्होंने तो हर व्यक्ति को धोखा दिया जिनने उनकी बात में भरोसा किया। मैंने तो आपसे इतनी बड़ी बात कह दी कि जब उन्होंने पूरी पॉलिटिकल क्लास को बदनाम कर दिया इस एक्ट से, वो शिकायत करते, Congress की शिकायत करते, अगर Congress से नाराजगी थी, आरजेडी से नाराजगी थी, तो किसी को बताते, कहते, कोई चर्चा होती।
हम्म। हम्म।
अचानक रात में उठे और सुबह राजभवन गए और शाम को शपथ ले लिया जैसे पहले किया था, तो वो एक अलग बात है। और इस दोनों बातों से भी महत्वपूर्ण बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी की क्या मजबूरी है, क्या ऐसा कारण है कि चलिए नीतीश जी को तो मुख्यमंत्री बनना था, सरकार कायम रखनी थी, वो सरकार में कायम हो गए। भारतीय जनता पार्टी तो एक मस्त बहुमत से जीत रही है पूरे देश में, जैसा इनका दावा है, कहीं कोई लड़ाई में ही नहीं है। इनको क्या जरूरत पड़ी कि अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष की पूरी बड़ी बड़ी घोषणाओं को मिटाना पड़ता है?
कील कांटे दुरुस्त कर रहे होंगे।
हैं, इनको क्या जरूरत पड़ी भाई कि जो पीछे से कहानी आ रही है कि वहाँ के पूर्व चीफ सेक्रेटरी से लेके और उनके एमएलसी तक सबको ईडी ने उठाया, जांच की, तो आप लालू जी की तरह लड़ना नहीं चाहते, इसलिए केस नहीं होता आप पे।
हम्म।
जिसका दबाव बने, जिसकी सरकार बने, उधर भाग जाइए, केस नहीं होगा।
तो क्या मैं ये मानूं कि ये विपक्षी एकता का बड़ा बिखराव है नीतीश का उधर चले जाना?
देखिए, राजनीतिक ताकतें जुड़ती घटती रहती हैं। मैंने आपको पोल परसेंट बताया था ना कि यही नीतीश कुमार सैंतीस सौ चालीस परसेंट पाते थे, पंद्रह परसेंट पे आ गए।
हम्म। 24 में क्या होगा? अच्छा ये भी बता दो।
मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह की सार्वजनिक भर्त्सना भर्त्सना देश विदेश में हुई है और जिस तरीके से TejashwiYadav ने अपनी पॉलिटिक्स को स्टेब्लिश किया, क्योंकि कोई आरोप नहीं लगा पाए, आप कह रहे हैं नौकरी बाहरी में वो पैसा नहीं ले पाए, जमीन नहीं मिली, ये इस तरह की बातें कहने में थोड़ा शर्म महसूस करनी चाहिए।
बड़ी बदनामी हो रही नीतीश की। हम्म। और क्या जमीन नहीं मिली इसलिए। Thank you.
आपने कोई फैसला लिया, आपने फैसले के पक्ष।